दोस्तों 12th पास एक ऐसी क्राइटेरिया होता है आपकी लाइफ में जहाँ पे मैक्सिमम लोगों को जॉब चाहिए रहती है। मतलब major of audience 12th pass होती है, they want to build their career in a government sector. मतलब वो चाहते हैं कि सरकारी जॉब मिले और 12th पास पे मिले। तो बहुत लिमिटेड ही ऐसे एग्जाम होते हैं जहाँ पे आप एग्जाम क्लियर करके एक सरकारी बाबू या बहुत अच्छी ऑफिसर रैंक पे जॉब ले सकते हैं। तो उन्हीं में से एक एग्जाम के बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं, क्योंकि उसी एग्जाम का जॉब का नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। काफी सारे लोगों ने इसके बारे में सुना ही होगा, UPSC NDA. यस, ये एनडीए लेवल का आपका एग्जाम है जिसके अंदर आप अगर सिलेक्ट हो जाते हैं तो लेफ्टिनेंट लेवल पे आपकी जॉब लगेगी और सैलरी आपकी रहेगी अप टू 65,000। और देखो, सरकारी जॉब में जा रहे हो तो सैलरी तो, तो छोड़ ही दो, आपके जो अलाउंसेस मिलते हैं, बेनिफिट मिलते हैं, यू कांट बी इमेजिन। तो मुझे लगता है अगर आप ट्वेल्थ में हो या ट्वेल्थ पास कर लिया, यस, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे ना काफी सारे पर्सन को एक कंफ्यूजन ये भी होती है, तो वो चीज मैं क्लियर कर चुका हूँ। यस, अगेन मैं आपको बता रहा हूँ, ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं एनडीए के अंदर। तो एनडीए के अंदर आपको जो हमारी इंडियन एयरफोर्स है उसके अंदर जो तीनों डिपार्टमेंट है आपका, एयरफोर्स हो गया, नेवी हो गया, आर्मी हो गया, तीनों की ही ज्वाइनिंग होती है। ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ आर्मी आपको मिलेगा। ये कुछ बेसिक डाउट्स हैं जो आप काफी ज्यादा कमेंट्स में पूछते हो। तो अभी मैं आपको डिटेल में ऑफिशियल नोटिफिकेशन बताने वाला हूं एनडीए का, कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, क्राइटेरिया क्या होता है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या-क्या चीजें लिखी गई हैं, Exam Pattern कैसे होता है, और इनफैक्ट मैं आपके साथ कुछ टिप्स भी यहाँ पे शेयर करूंगा जिससे आप एनडीए के अंदर सिलेक्ट भी हो सकते हो। जो ओवरऑल पैकेज होने वाला है जहां पे आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है एनडीए से रिलेटेड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So welcome back to PSU and government job vacancy result. मैं sachinchauhan आपके लिए लेके आ चुका हूं यहाँ पे एनडीए 2022 की अपडेट। और यहाँ पे आपको डांस में क्लियर बोलना चाहूंगा, अगर आपको कंटेंट पसंद आए तो यार लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा। तो ये एनडीए 2022 की अपडेट निकली है। तो यहाँ में जो टर्म एंड कंडीशन है जिससे आपको क्लियर हो जाए कि कौन-कौन अप्लाई कर देता है। पहली चीज आती है ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्थ के अपेयरिंग कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, पीसीएम और साइंस बैकग्राउंड वाले। सेकंड यहाँ पे एक चीज क्या आती है कि आपकी एज जो है वो 16 से 19 के बीच में होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड चीज यहाँ पे क्या आती है कि यहाँ पे कोई लोकेशन बैरियर नहीं है, जो काफी पॉजिटिव चीज है। All over India candidate apply कर सकते हैं। आप किसी विलेज, किसी डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई करना चाहते हैं, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। फोर्थ वन यहाँ पे क्या चीजें ज्यादा पूछी जाती हैं, टोटल नंबर ऑफ vacancy कितनी होती है। तो it is total number of vacancy अगर मैं आपको बताऊं 400-500 के अराउंड होती है, ये कम ज्यादा होती रहती है। और ये 400 टोटल है, मतलब आपके आर्मी, नेवी, एयरफोर्स जो तीनों चीजें हैं वो इसी में निकलेगी। अब काफी सारे कैंडिडेट बोलते हैं कि नहीं मुझे नेवी या एयरफोर्स में ही जाना है, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ आपके स्कोर पे डिपेंड करता है आपको क्या मिलेगा। अगर आपका अच्छा स्कोर है, आपने काफी अच्छा स्कोर करा है, अपना एग्जाम, अपना एसएसबी इंटरव्यू भी क्लियर करा है, तो उसके बाद एक प्रेफरेंस आपको भी दे दी जाती है कि आप किस में जाना चाहें। तो वो वाला जो पार्ट है वो बिल्कुल लास्ट में आता है कि आपको कहाँ ज्वाइनिंग करनी है, वो तभी पूछा जाएगा जब आपका स्कोर अच्छा होगा। देन यहाँ पे एक बात आती है कि हम फीमेल कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकती हैं। यस, डेफिनेटली वो अप्लाई कर सकती हैं, पर यहाँ पे कुछ पर्टिकुलर डिपार्टमेंट होते हैं वहीं पे वो अप्लाई कर सकती है। फीमेल के लिए सारे डिपार्टमेंट, सारी प्रोफाइल अवेलेबल नहीं होती, और वो वाला पार्ट भी आप जब अप्लाई कर चुके होंगे और जब आप यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोसेस के अंदर होंगे तब आपको क्लियर मिल जाता है कि ये ये पर्टिकुलर प्रोफाइल पे आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे आता है कि एप्लीकेशन फीस चार्जेबल है। यस, it is chargeable. अगर आप जनरल कैंडिडेट हो जस्ट हंड्रेड रुपीज आपको पे करने हैं। अगर आप women S T S T candidate हो तो आपको कुछ भी पे नहीं करना है। तो मतलब एक चीज यहाँ पे क्या क्लियर हो रही है, एवरी सिंगल पर्सन जो इस वीडियो को देख रहा है वो यहाँ पे, यस, यहाँ पे वो अप्लाई कर सकता है। ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे रिटर्न फॉर्मेट में भी लिखी है, तो आप वीडियो को पॉज करके भी पढ़ सकते हो अगर आपको कुछ डाउट भी है। Official notification apply URL link के लिए भी ऐसा नहीं है मैं आपको कह दूंगा जाओ और देखो, नहीं, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, एक सिंगल क्लिक करके आप सारी इंफॉर्मेशन रीड आउट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट पे, और वहीं पे आपको ऑफिशियली वेबसाइट का यूआरएल लिंक भी मिल जाएगा। और जैसे आप डायरेक्टली जाके वहां पे अप्लाई कर सकते हो, अप्लाई आप ऑनलाइन कर सकते हो, ऐसा भी नहीं है कि आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है, डीडी वगैरह कुछ पार्ट रहेगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। तो ये हो गई अब आपकी सारी बेसिक इंफॉर्मेशन, जिससे ये चीज तो क्लियर हो गई है कि you are the suitable candidate, yes और नॉट। अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं कि यार अब मैंने सारी चीजें कर दी हैं, मेरा एडमिट कार्ड आ चुका है और एडमिट कार्ड के बाद मुझे जाना है एग्जाम देने। तो भाई एग्जाम कैसा होता है, तो मैं आपको क्लियरली बताऊं, यहाँ पे जो एग्जाम है आपका एक होता है, मतलब एक आपका ओएमआर टेस्ट होगा, सेकंड आपका यहाँ पे एसएसबी इंटरव्यू होगा। यस, दो पैटर्न आप इसे डिवाइड कर सकते हो, ओएमआर टेस्ट, एसएसबी इंटरव्यू। अभी हम आते हैं ओएमआर आपके टेस्ट पे। ओएमआर टेस्ट क्या होता है? ऑनलाइन टेस्ट ये नहीं होता, ऑफलाइन होता है, जिसके अंदर आपको ओएमआर शीट को फिल करना होता है और उसके बेस पे रहता है। यहाँ पे ढाई ढाई घंटे के दो टेस्ट होते हैं ओएमआर टेस्ट के अंदर। पहला आपका मैथमेटिक्स रहता है, सेकंड आपका जनरल एबिलिटी टेस्ट रहता है। तो ढाई घंटे के अंदर आपको वहां पे स्कोर करना है, फिर यहाँ पे ढाई घंटे के अंदर आपको मैक्सिमम स्कोर करना है। मैथ्स के लिए आपको 300 स्कोर रहता है, तो आपका जनरल एबिलिटी है वहां पे आपका 600 स्कोर रहता है। मतलब टोटल ओएमआर में आपको 900 में से मैक्सिमम स्कोर करना पड़ता है। तो जितना मैक्सिमम आप स्कोर करोगे उतने बेटर चांसेस होते हैं कि आप राउंड टू में सिलेक्ट हो जाओ। यस, पहले राउंड वन होता है जिसके अंदर राउंड टू के लिए मतलब एसएसबी इंटरव्यू के लिए कैंडिडेट सिलेक्ट होते हैं। आपका फर्स्ट क्लियर हो गया, अब आप एसएसबी इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हो जाओगे। एसएसबी इंटरव्यू ना एक बहुत बड़ी चीज है, मैं आपको क्लियरली बता रहा हूँ, क्योंकि ये पांच दिन का इंटरव्यू है। ऐसा नहीं है आप गए और एक दिन में आपका कंप्लीट हो गया या दो घंटे का इंटरव्यू हुआ। पांच दिन के अंदर एवरी सिंगल पैरामीटर, आपके पर्सनैलिटी, आपके क्वालिफिकेशन, आपकी उठने बैठने की पूरी दिनचर्या, आपका ग्रुप टास्क, आपके team task, every single thing आपके यहाँ पे मॉनिटर होती है। पांच दिन का इंटरव्यू होता है। अब आपका एसएसबी इंटरव्यू कैसे क्लियर करना है उसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो आप सभी के लिए बनाई है। ऊपर आई बटन में मैं यहाँ पे लिंक आपको शो कर दूंगा, नीचे नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एसएसबी के लिए पूरी वीडियो बनाई गई है, वहां पे आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो आपका एसएसबी इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा। तो दोनों चीजें जैसे आपकी क्लियर होती है, देन आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट लगेगी और वहां पे आपको दी जाएगा कि आप कौन सा डिपार्टमेंट कैसे कैसे कहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हो। वो सारी चीज़ें अभी अगर कोई भी नहीं बता सकता आपको क्लियरली, वो सब चीज़ें फाइनल स्टेप ही होता है, देन आपको वो क्लियर हो जाएंगी। अब आपकी ज्वाइनिंग हो गई, अब ज्वाइनिंग के बाद क्या होता है, काफ़ी सारे लोगों को ये भी चीज़ें पता होनी चाहिए मुझे लगता है। तो ज्वाइनिंग के बाद क्या होता है, जो आपकी ग्रेजुएशन होती है, चूंकि मेजरली तो 12th पास कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं, तो ग्रेजुएशन वाला जो पार्ट है वो इंडियन आर्मी ही आपका कंप्लीट करवाती है। मतलब अगर आप नेवी या आर्मी या जो इनकी एयरफोर्स हो गई, अगर कोई भी आप सिलेक्ट करते हो और उसकी क्वालिफिकेशन के बेस पे जो भी बैचलर डिग्री होती है वो कंप्लीट करवाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप इंडियन आर्मी ज्वाइन करती है तो वहाँ पे आपकी बीएससी, बीए जैसी डिग्री कंप्लीट करवाई जाएगी। अगर आप वहाँ पे एयरफोर्स जैसी ज्वाइन करते हैं तो आपकी बीटेक वगैरह डिग्री वहाँ पे कंप्लीट करवाई जाएगी और वहाँ पे आपको एक सिंगल पैनी भी नहीं देना, वो सारा खर्चा इंडियन आर्मी आपका लेती है। तो मुझे लगता है कि आपकी पढ़ाई भी हो रही है और आपकी यहाँ पे ट्रेनिंग भी हो रही है, जॉब भी आपको मिल चुकी है। इन द होल प्रोसेस आपको स्टाइपेंड भी मिलता है, ऐसा नहीं है ऐसे पैसे नहीं मिलते, डेफिनेटली आपको पैसे भी मिलते हैं। तो ये अप्रोक्स अप्रोक्स आपकी ढाई साल की रहती है। देन आपकी एक साल की और ट्रेनिंग होती है जो पर्टिकुलर ऑफिशियली ट्रेनिंग होती है, जो काम आपको करना है, किस तरीके से करना है। तो टोटल आपकी साढ़े तीन चार साल की ट्रेनिंग रहती है। देन आपकी यहाँ पे जो पोस्ट है रिक्रूट हो जाती है और आप लेफ्टिनेंट लेवल तक यहाँ पे रिक्रूट किए जाते हो। सैलरी आपके अप्रोक्स 65,000 रहती है। तो ये पूरा एक हायरार्की ऑर्डर था जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करा। तो स्टिल अगर आपके कोई डाउट या क्वेश्चन रह गए हैं तो डोंट वरी, नीचे कमेंट सेक्शन सिर्फ आप लोगों के लिए, मुझे कमेंट सेक्शन में मेरी वीडियो का फीडबैक, अपने सभी क्वेश्चन जरूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं करियर गाइडेंस से रिलेटेड और वीडियो लेके आऊं, मतलब अगर आप UPSC NDA की तैयारी कर रहे हैं तो कौन सी बुक आपको यहाँ पे करनी चाहिए सिलेक्ट, और उन बुक्स में कैसे आपको छोटी-छोटी अपनी स्ट्रिक, छोटी-छोटी कैसे अपनी ट्रिक्स को डेवलप करना है जिससे आप वो एग्जाम क्रैक कर पाओ। क्योंकि राइट नाउ तो हम अभी आपको जस्ट जॉब की नोटिफिकेशन बता रहे हैं, पर अगर आप चाहते हैं हम आपके एग्जाम की तैयारियां भी करवाएं, उसमें भी आपकी हेल्प करें, तो डेफिनेटली वो चीज़ भी यहाँ पे हो सकती है। पर सारी चीज़ें आपके फीडबैक पे होंगी और नीचे कमेंट जरूर करिएगा। अब बात कर लेते हैं लास्ट डेट की। ये लास्ट डेट मैंने लास्ट में इसलिए ही बता रहा हूँ जिससे आप समझे, वीडियो को लास्ट तक देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक एक इंफॉर्मेशन क्लियर हो जाती है। तो लास्ट डेट जो होने वाली है इस पर्टिकुलर फॉर्म को अप्लाई करने के लिए वो आपकी इलेवेंथ ऑफ जनवरी रहेगी, मतलब इनफ टाइम है, आपको अच्छे से अपडेट मिल चुकी है, आपको जल्दी से जल्दी अप्लाई करना है। अगर मैं बात करूं आपके एडमिट कार्ड की तो इट इज अप्रोक्स मार्च के अराउंड रहेगी। अगर मैं बात करूं एग्जाम डेट की तो वो टेंथ ऑफ अप्रैल होने वाली है। अगर इस डेट में कुछ भी चेंजेस होते हैं कोविड वगैरह के सिनेरियो को लेके तो वो सब चीज़ें आपको अपडेट कर दी जाएगी, पर अभी ये कंफर्म हो चुकी है कि टेंथ अप्रैल को आपको एग्जाम होगा। तो वो सारी चीज़ें आपको मेल पे मिल जाएगी जब आप अप्लाई करते हैं। सो, मैं sachinchauhan आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। जय हिंद।